ये छभी मुरा भोल चार्ट बहुत है जंगल की अंदर जा रहा है पूरे छभी मूरा को दिखा देख़िए कि आपार टोरिस्ट आते हैं दोस्तों बहुत देले से दोस्तों तो दोस्तों यहां का सुन्दर था देखनें करेंगे तो राईज आम पहुच गया है वाइनल इस देख सकते हैं इसको कितना सुन्दर है दोस्तों देख सकते हैं पूरे च्वी मुरा को हम एक्स्लोर करेंगे दोस्तों आज तो दोस्तों यहां पर लिखा रहा है कि ड़्ट को क्रिपिया करके ड़स बीन पें फेकना और द अब ही अधरी बोट लेंगे करें तो अभी हम जा रहे हैं दूस्तो इस पार देख सकते हैं जैसे ऑफ लेने जा रहे हैं अभी आजेरा इहासे यहाँ बहरा करेंगे उसकी बाद बोट के सहाधी दूस्तो पूड़ा एक्प्लॉर करेंगे नदीसे वोकर तो जैसे कि देख सकते हैं मेरे पीछे बोट है देख सकते हैं और अभी बोट में जाने की तैयारी हो रहे हैं तो दोस्तो यहां का सुन्दर था देख सकते हैं कितने सुन्दर दोस्तो जैसे लग़ा है कि अलगी किसी दुनिया में आ गए इतना सुन्दर है यहां चारों तरफ जंगल ही जंगल और जंगल के बीचे नदी गुज़ाए दोस्तों दोस्तों इन कलक्रितियों को देख सकते हैं चारों तरफ आप लोग को ऐसे दिखेंगे पहार के दोस्तों पहार के दोस्तों खुदा ही करके दोस्तों यहां के जो आधिवासी रहते थे उनका ही दोस्तों बनाया हुआ है आपर देवी मा का मूर्ती आपर दुर्गा का मूर्ती भी है थोड़ी दूर पर दोस्तों भी दिखा देंगे। दोस्तो रोज यहापर हजारों के संख्या पर टोरिस्ट आते हैं दोस्तो बोट ले ये देखिए दोस्तो इसकी बाद में बोल रहाता दुर्गा महिया का मूर्ति देख सकते हैं देख सकते हैं ठीक मेरे पीछे दुर्गा महिया का मूर्ति आप लोग मिले के जलता हूँ ओसेता दोस्तों पूरे दीख़ी दोस्तों बनाने वाले का दूस्तों देना पर केसे बनाया है दोस्तों खुद्राय करके स्टार्ड होता है जंगल के अंदर जाना तो दोस्तों अब हम जंगल के अंदर जा रहे हैं पूरे छभी मुरा को एक्सपोर करके दिखा देंगे अंदर क्या क्या है दोस्तों गुफा से लेकर दोस्तों सीरी चराई तक सब दिखा देंगे दोस्तों तो अब हम पूरे अंदर चले जाएंगे दोस्तों ऐसा लग रहा है साइड में जो पहारे हो हमारे उपर गिर जाएंगे दोस्तों इतने मतलब करीब है पहारी लगे हुए कितने बड़े पथर देख सकते हैं उसके बाद सीरी देखें दोस्तों कितना बड़ा सीरी यह देखें सीरी तो दोस्तो सीरीज चलाई करने में बहुत तकलीफ हो रहा है दिक्कत हो रहा है देख सकते हैं बहुत बड़ा सीरी है दोस्तो नीचे से लेकर हीग का तो दोस्तों यहां पर ऐसे दो से माई चीज जई है जैसे कि पहला होगा यह पर एक दिपक दोस्तों जो कब से ज़ल रह면 किसी को नहीं पता ही और दूसरा है दोçarा का गुफा बहुत ही रहस्माई है दोस्तो एक गुफा दिखा दिन्गे दोस्तो आप लोग तो दोस्तो सपने चलते चलते देख लेंगे एक शीवलिंग है जो शीवलिंग पर दोस्तो एहां से कपसे प्रदी मतलब धीपक झल रहा है देख सकते हैं धीपक कशिह का दोस्तो बुझता ही pompت 있기 कौन त अब ही हम अप लोगों उस गुफा पर जाएंगे और यह जिख सकते हैंसे महीं कोशिश के लेकिन अंदर जाते ही दोस्तोव बॉठ जाती है तो देख सकते हैं आपा जो शिबलिंग पर पूजा होता है वहाँ पर एक गंटा भी लगाया हुआ है बहुत पेले से दोस्तो तो इसे हम बजा रहे हैं तो दोस्तो आभी हम उस ब्रीज पर जायेंगे देख सकते हैं ठीक मेरे सामने ये ब्रीज बहुत ही सुन्धार है दोस्तों बहुत ही खुबसूरत है दो रोफ की अंदर और साइड में देख सकते हैं दोस्तों गेस्ट हाउस है यहाँ पर गेस्ट के लिए दोस्तों गेस्ट रूम है यहाँ पर आप चाहें तो यहाँ पर भी रह सकते देख सकते हैं दोस्तों कितना बड़ा है ब्रिज बहुत दूर तक गया है ब्रिज दोस्तों देख सकते हैं बहुत दूर तक गया है और साइड में दोस्तों सिर्फ जंगल ही जंगल अगा नीचे गिर गया किसी तरह से तो काम खतम तो जैसे कि देख सकते बहुत दूर तक गया है दोस्तों ये ब्रीज बहुत दूर तक देख सकते बहुत तो दोस्तों जैसे कि नीचे देख सकते नदी भी है देख सकते नीचे नदी है तो दोस्तो आज का वीडियो था इतना था कि तब तक ले गुडबाई टेक के रहें जाएं